तो कुछ इस तरीके से आप अपने बल्ब को स्विच की मदद से ऑन ऑफ कर सकते हो। तो आज की अपनी इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ इस टाइमर स्विच के बारे में। ये टाइमर स्विच है, इसको मैंने अमेज़ोन से ऑनलाइन परचेज़ करा था। अगर आपके घर के आसपास भी कोई इलेक्ट्रिकल शॉप है तो ये वहाँ पर भी बड़ी आसानी से आपको मिल जाएगा। तो ये जो बल्ब है, इसको सॉरी, ये जो स्विच है, आप इसमें 15 मिनट, 30 मिनट, 45 मिनट और 60 मिनट, इन चार टाइम को लगा के आप बल्ब को ऑन ऑफ कर सकते हो। इसको स्विच बोर्ड में कैसे कनेक्शन किया जाता है, अगर स्विच बोर्ड में नहीं कर रहे तो बाहर कैसे कनेक्शन किया जाता है, पूरा बताया गया है, वीडियो में बने रहें। जब आप इसको परचेज़ करोगे तो तीन वायर आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें रेड, ब्लैक और वाइट है। रेड और ब्लैक न्यूट्रल और फेस है, और वाइट वाला जो वायर है वो हमारा आउटपुट के लिए है। तो हम क्या करेंगे कि एक होल्डर ले लेंगे, और आगे भी मैं बताने वाला हूँ कि इसको अगर बोर्ड में लगाएं, स्विच बोर्ड में, तो कैसे इसके कनेक्शन करें, तो बने रहिए। तो सबसे पहले मैं बाहर से वायरिंग करके दिखा देता हूँ कि अगर आप इसको बाहर इस्तेमाल करो तो कैसे करो। तो यहाँ पर एक आउटपुट का जो वायर है वाइट वाला, उसको हम होल्डर से लगा लेंगे और होल्डर से एक वायर का टुकड़ा और कनेक्ट करेंगे, और इस इसका जो दूसरा होल्डर का जो दूसरा टर्मिनल है उस पर हम इसको सेट कर देंगे। तो बड़ी मेहनत से हम आपके लिए वीडियो अच्छे अच्छे टॉपिक पर लाते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और पसंद आए तो शेयर ज़रूर करिएगा। कुछ इस तरीके से इसके फाइनल कनेक्शन कंप्लीट हो जाएंगे। अब जो न्यूट्रल वाला वायर है उसको हम होल्डर का जो दूसरा वाला वायर था उसके साथ कनेक्ट कर देंगे, और फाइनली अब इन दोनों वायरों को जो आपका घर का फाइव पिन सॉकेट है वहाँ से इसको सप्लाई दे दीजिएगा। आपका जो बल्ब है आपकी ज़रूरत के हिसाब से जो भी आप टाइम सेट करोगे, पंद्रह मिनट, तीस मिनट या पैंतालीस मिनट या साठ मिनट, उतना वर्क करेगा। अब ये ज़रूरत है उन लोगों के लिए जो भाई आलसी हैं या पढ़ने लिखने वाले हैं, वो चाहें तो इस बल्ब को, इस स्विच का अपने घर में इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत सारे भाई होते हैं जो जैसे सर्दी पड़ रही है, बेड से उठना नहीं चाहते और वो चाहते हैं कि एक लिमिटेड टाइम पीरियड में एक जो हम जो भी बल्ब है या कुछ और चीज़ है वो ऑन ऑफ हो जाए, तो बस एक बार आप इस स्विच के ज़रिए से टाइम सेट कर दीजिएगा। उसके बाद आपका जो ये बल्ब है उस हिसाब से ऑटोमेटिक ही आपके टाइम सेट किए हुए टाइम के मुताबिक बंद हो जाएगा। अब आते हैं कि इसको अगर घर की वायरिंग में, घर के स्विच बोर्ड में इसकी वायरिंग करें तो कैसे करें। तो सफ़ेद वाला स्विच से लगा दीजिएगा, न्यूट्रल वाला न्यूट्रल से, और फेस वाला जहां स्विच बोर्ड में फेस की वायरिंग दे रखी हो वहां पर। तो इसके जो तीनों तार हैं कुछ इस तरीके से कनेक्ट हो जाएंगे और घर पर स्विच बोर्ड में आप इसका इस्तेमाल ऐसा कर सकते हो। आई होप ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आएगी, अच्छी लगी तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें and thank you for watching. Bye bye.